आयुष्मान कार्ड जो कि भारत सरकार की एक हेल्थ स्कीम है, जिसके तहत प्रत्येक परिवार को 5 लाख रुपए तक का सालाना इलाज मुफ्त में किया जाता है। आयुष्मान कार्ड का एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है। इसके ज़रिए से आप खुद ही अपने घर बैठे किसी का भी और अपने खुद का भी और अपने परिवार वालों का आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं, या फिर आपका पहले से आयुष्मान कार्ड बना हुआ है और आपको अभी तक नहीं प्राप्त हुआ है, या फिर आपका आयुष्मान कार्ड खो गया है, फट गया है, पुराना हो चुका है, तो आप अपना नया आयुष्मान कार्ड भी इस पोर्टल के जरिए से डाउनलोड कर सकते हैं। ये सारी जानकारी आप किस तरह से देख सकते हैं, आपके गांव में कितने लोगों का आयुष्मान कार्ड बना है, कितने लोगों का बनना बाकी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाली है। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको आयुष्मान सेतु इस पोर्टल पर आ जाना है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ आने के बाद आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, रजिस्टर योर सेल्फ, इसके बाद में do your KYC और डाउनलोड your Ayushman card. अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो पहला वाले लिंक ये जो दिखाई दे रहा है रजिस्टर do your self, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। ये फिर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर लिया है लेकिन आप जब ओटीपी सेंड कर रहे हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नज़र आ रहा है, you are you are not registered with us. ये वाला जो ऑप्शन आ रहा है ये क्यों आ रहा है, इसका भी सोल्यूशन इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आप या तो यहाँ आ सकते हैं या फिर इसके अलावा आपको ऊपर रजिस्टर और साइन इन का ऑप्शन दिख जाएगा, आप यहाँ पर भी क्लिक करके आ सकते हैं। यहाँ आने के बाद आपको सबसे पहले ये जो क्लिक here का जो बटन दिखाई दे रहा है, क्लिक here registration करने के लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है। सबसे पहले यहाँ से आपका स्टेट सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ से आपकी जो जिला है डिस्ट्रिक्ट यानी वो सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपका एक मोबाइल नंबर फिलअप करना होगा। यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी देंगे, यहाँ पर आपका नाम देना है जो आधार कार्ड में दर्ज है। आपका जेंडर आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। आप कैलेंडर से सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आपको सबमिट करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी डालकर आपको सबमिट कर लेना, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। इसके बाद में वापस आपको लॉगिन वाला जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर आ जाना है। यहाँ पर आपको ऑपरेटर है सेल्फ यूजर, आप कोई सा भी एक सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आपका जो मोबाइल नंबर है आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है, साइन इन पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर जो आप जिससे आपने रजिस्ट्रेशन किया था उस पर एक और ओटीपी सेंड किया गया, ओटीपी यहाँ डालेंगे, साइन इन पर क्लिक करेंगे। पेज में आपका आधार ई के करना होगा, आपका आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। आप ई के वाई सी ओ टी पी के माध्यम से करना चाहते हैं, फिंगरप्रिंट या आइरिस या फेस स्कैनर जिसके माध्यम से आप करना चाहते हैं उस पर ऐसा टिक लगा देंगे। गेट ओ टी पी करेंगे तो आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। ओ टी पी यहाँ डालेंगे, वेरीफाई करेंगे। अगर ये जो सेकंड चल रहा है इसके बीच में अगर आपका ओ टी पी से आपके मोबाइल पर नहीं आता है तो आप यहाँ से गेट ओ टी पी करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक नया ओ टी पी सेंड कर दिया जाएगा। ओ टी पी वेरीफाई होते ही आपके सामने आपकी ई के वाई सी सक्सेसफुली का मैसेज भी आ जाएगा। यहाँ पर आपके जो आधार कार्ड के अनुसार जो भी डिटेल है, आपका नाम है, आपका फादर्स का नेम है, इसके बाद में आपका जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस सब इसमें आ जाएगा। अब ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, कैप्चा यहाँ पर आपको फिल करना है। कैप्चा समझ में नहीं आता तो आप यहाँ से रिफ्रेश कर सकते हैं। इसके बाद में सबमिट पर क्लिक करना है। आपका ई के वाई सी सक्सेसफुली हो गया है। नीचे आपको मैसेज भी आ जाएगा, your e K Y C has been successfully updated. इसके बाद में आपको वापस से आपके पोर्टल पर लॉगिन करने के लिए भेज दिया जाएगा। यहाँ से आपको साइन इन अगेन करना है। यहाँ पर आपका जो अभी मोबाइल नंबर दिया था वो वाला मोबाइल नंबर फिलअप करना है, साइन इन पर क्लिक करना है। अगर आप CSC यूज़र है तो आप CSC कनेक्ट करेंगे। अभी वो फीचर चल नहीं रहा है, अभी आप इससे यूज़ कर सकते हैं। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी डाल के साइन इन पर क्लिक करना है। आपका यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरह का नजर आएगा जो भी पहले आपको दिखाई देता था। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप यहाँ से लॉग आउट होना चाहते हैं तो यहाँ से लॉग आउट कर सकते हैं। यहाँ से आप बहुत सारी सर्विस का लाभ ले सकते हैं। जैसे अगर कि आप किसी का आयुष्मान कार्ड सर्च करना चाहते हैं तो ये जो पहला वाला दिखाई दे रहा है सर्च बाय विलेज टाउन, यानी आप किसी गांव के हिसाब से या शहर के हिसाब से भी वहाँ का आयुष्मान कार्ड सर्च कर सकते हैं कि इस गांव या शहर में कितने लोगों का आयुष्मान कार्ड बनाने हैं और कितने लोगों का आयुष्मान कार्ड बनाने बाकी है। आप यहाँ से अपना ज़िला सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में आपका जो नगर पंचायत या ग्राम पंचायत जो भी है वो सिलेक्ट कर लेंगे। उससे पहले अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो आपको अर्बन सिलेक्ट करना होगा, ग्रामीण क्षेत्र में है तो आपको रूरल सिलेक्ट करना होगा। यहाँ से आप अपना वार्ड सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद में कुछ इस तरह की लिस्ट आपके सामने खुलकर आ जाएगी। इसमें जिन लोगों के सामने लिखा हुआ कार्ड नॉट मेड, मतलब इनका कार्ड अभी बनाया हुआ नहीं है, उनका उनकी डिटेल या फिर उनका कार्ड बनाने के लिए आपको जो व्यू वाला बटन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं उनका कार्ड यहाँ से बनने के लिए ऑप्शंस आ जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर उनका आधार कार्ड नंबर देना होगा। अगर आप आधार कार्ड से बना रहे हैं तो, अदरवाइज़ अगर आप राशन कार्ड से बना रहे हैं तो राशन कार्ड पर क्लिक करेंगे, राशन कार्ड नंबर देना होगा, गेट डिटेल करेंगे, उनकी डिटेल यहाँ पर खुलकर आ जाएगी। उसके बाद में इंटर your detail, कुछ डिटेल आपको फिलअप करना होगी। इसके बाद में ई के वाई सी करना होगा, फिंगरप्रिंट से, ओ टी पी से, जिससे भी ई के वाई सी होगा वो करना होगा, रिव्यू करना होगा। उसके बाद में आपकी ये जो डिटेल है इसको आपको सबमिट करना होगा। इसके बाद में यहाँ से उनका आधार कार्ड बन जाएगा। बनने के बाद में आपको यहीं से इसी पोर्टल से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए भी यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है डाउनलोड बी आई एस, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से जो भी आपका आधार कार्ड आपने जो बनाया है वाला आधार कार्ड आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में आपका आधार कार्ड नंबर यहाँ फिलअप करेंगे, आधार कार्ड नंबर यहाँ डालेंगे। उसके बाद में आधार कार्ड आप किस तरह से डाउनलोड करना चाहते हैं, ओ टी पी से, फिंगरप्रिंट से, आइरिस से, फेस से, जिससे भी आप आधार कार्ड डाउनलोड, आपका आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं, अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी फैसिलिटी है। मैं कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट वीडियो में सबको एक एक करके एक्सप्लेन कर दूं ताकि आपको एक एक फैसिलिटी का आप लाभ ले सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये पोर्टल में थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है, इस वजह से कई बार आपको प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन पोर्टल जैसे ही फुल अपडेट हो जाता है आपको किसी भी तरह की कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।